वो एक गांव था। गांव का नाम था कृष्णपुर। उस गांव में शंकर नाम का एक आदमी हुआ करता था। उसकी एक बेटी थी जिसका नाम था श्रुति। श्रुति के माँ के देहांत के बाद शंकर ने उसे बहुत लाड़ों से पाला था। शंकर हर दिन मछली पकड़ने जाया करता, मछलियों को पकड़कर उन्हें बेचकर पैसा कमाया करता था। इस तरह आए हुए पैसों से वे दोनों बहुत खुश रहा करते थे। ऐसे वो दोनों अपने जीवनी आगे बढ़ा रहे थे। एक दिन शंकर हर रोज की तरह,
बेटा श्रुति, मैं बाहर काम पर जा रहा हूँ, तुम अपना ध्यान रखना।
उस पर श्रुति, ठीक है पापा, आप अपना ख्याल रखना, ऐसे कहा। शंकर मछली पकड़ने चला गया। वो रात बीत गई। शाम तक भी शंकर जब वापस घर नहीं लौटा तो श्रुति घबरा गई। असल में हुआ ये था कि शंकर मर चुका था। इस बात से अनजान श्रुति, भगवान जी, मेरे पापा को क्या हुआ? वो अभी तक आए क्यों नहीं? मुझे बहुत डर लग रहा है, ऐसा कहकर वो रो रही थी। अगली रात भी बीत गई। सुबह उठकर श्रुति अपने पापा की राह देखने लगी। तब वो मन ही मन, मेरे पापा कहाँ रह गए? कहीं वो नदी में ही रह गए क्या? पर वो वहाँ कर क्या रहे हैं? घर क्यों नहीं आए? क्या वो नहीं जानते कि मैं उनके लिए परेशान हूँ? ऐसा कहते हुए मासूमियत से वो शिकायत कर रही थी। वो रात भी बीत गई। श्रुति को समझ नहीं आया कि क्या किया जाए। उसने ठान लिया कि अपने पापा को ढूंढने के लिए वो कुछ न कुछ करेगी। तभी उसके दिमाग ने एक उपाय सोचा। एक पंख वाला ऑटो जो धरती पर चले, आकाश में उड़े और पानी में भी तैरे, हर तरह से चल पाए, ऐसा ऑटो बनाने की उसने सोची। जैसे उसने सोचा वैसे ही उसने बहुत मेहनत कर एक ऑटो तैयार की। वो ऑटो पानी में तैरता और अपने पंख के सहारे हवा में भी उड़ा करता और साथ ही साथ एक साधारण ऑटो की तरह जमीन पर भी चलता। फिर श्रुति ने वो ऑटो लिए नदी में अपने पापा को ढूंढने निकली। यूं चलते चलते नदी में वो अपने पापा को ढूंढने लगी। आसपास कोई नहीं था। वो यूं ही दूर दूर तक जाने लगी। पापा, आप कहाँ हो? मैं आपके लिए आई हूँ पापा। एक बार श्रुति कह के पुकारो पापा, ऐसे कहने लगी। पर उसको कहीं से कोई जवाब नहीं आया। वो बहुत उदास हुई और वापस घर लौटी। तब उसने मन में सोचा, मेरे पापा जिंदा ही होंगे, उन्हें कुछ नहीं हुआ होगा। मेरे पापा मुझे छोड़कर कहीं नहीं जा सकते, ऐसे कहा। उसकी अगली सुबह श्रुति ने ऑटो को हवा में उड़ाते हुए आसपास का सारा जंगल छान मारा, पर श्रुति को अपने पापा कहीं नजर नहीं आए। हवा में यहाँ वहाँ हर तरफ उड़ने लगी। नीचे से सारे लोग उसे देखकर कहते,
अरे वाह, ये कैसा ऑटो है, हवा में उड़ रहा है, ये तो बड़ा गजब है।
ऐसा कहकर सारे लोग खुशी से तालियां बजाने लगे। ये देख श्रुति ने कहा, सबका देखने का नजरिया अलग, मैं तो अपने पापा के लिए यहाँ उड़ रही हूँ, इन लोगों के लिए तो ये चमत्कार सा है, ऐसे सोचने लगी।
वो उड़ते हुए एक गांव पहुंची। पापा, ऐसा कोई दिन नहीं जब मैंने आपको ना ढूंढा हो। ऐसी कोई जगह नहीं जहां मैंने ना ढूंढा हो। मुझे समझ नहीं आ रहा आप कहाँ हो। आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए? कहकर रोए जा रही थी। इतने में वहां एक औरत आई। अरे वाह, बहुत बढ़िया है ये ऑटो। किसका है? बेटा, क्या ये तुम्हारा ऑटो है? तुम कौन हो, क्यों रो रही हो? उस औरत के पूछने पर श्रुति ने रोते हुए सारी बात बताई। अरे ऐसा हुआ है, दरअसल नदी में एक लाश तैरती हुई इस गांव पहुंची थी कुछ दिनों पहले। मैंने और मेरे पति ने कई लोगों से पूछा, पर किसी ने लाश को पहचाना ही नहीं, इसलिए हम दोनों ने उनका दाह संस्कार कर दिया। ये सुन श्रुति बहुत घबरा गई और उनसे उनकी निशानियां पूछने लगी। उनकी अंगूठी पे शांति नाम लिखा हुआ था। ऐसे कुछ और निशानियां बताती है। उन सारी निशानियों को सुनकर उसके पापा ही है ये जानकर, पापा, पापा आप मुझे छोड़कर चले गए, मुझे अकेला कर दिया पापा, कहकर रोने लगी। माँ जी, मेरे पापा का कहाँ दाह संस्कार किया गया? मुझे वहाँ आप ले जाएंगी? वो औरत तुरंत श्रुति को उस जगह लेकर गई। उस जगह जाकर श्रुति ने कहा, पापा, मैं आपको ढूंढते हुए यहाँ तक आई हूँ, पर मैंने नहीं सोचा था कि आप मुझे ऐसे मिलोगे। एक बार आ जाए पापा, पापा मुझे देखिए पापा, उठिए ना पापा, एक बार देखिए तो मैंने एक नया ऑटो तैयार किया है। सभी उसे अचरज होकर देख रहे हैं। मैंने वो आपके लिए तैयार किया था पापा, एक बार उठ जाइए पापा, कहकर जोर जोर से रोने लगी। उस औरत ने उसे सांत्वना देने की कोशिश की। उसके बाद श्रुति कुछ देर वहां बैठकर वापस उस पंख वाले ऑटो में बैठकर वापस लौटी। घर पहुंचकर श्रुति ने कहा, मछली पकड़ने गए मेरे पापा वापस कभी नहीं आएंगे, ये बात मैं नहीं सह पा रही हूँ। ऐसे दुखी हुए जा रही थी। ये पंख वाला घोड़ा इस समस्या का समाधान होगा। अगर कोई मुसीबत आई तो तुरंत ये ऑटो पानी से बाहर आ सकता है, तब हर कोई दुर्घटना से बच सकते हैं। ऐसा सोच रही थी कि तभी जोर की बारिश हुई। जैसे ही बारिश की बूंदें उन ऑटो के पंख पर पड़ी, वो ऑटो उड़ने लगा और घर के ऊपर इर्द गिर्द घूमने लगा। इतने में श्रुति ने देखा कि आंगन में ऑटो नहीं है। वो बारिश में बाहर आकर देखने लगी और उसने देखा कि ऑटो उड़ रहा था। ये सही है, यही तो मैं चाहती थी। इस ऑटो को सारे मछुआरे जहाज की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और जब भी वर्षा होगी ये हवा में उड़ेगी और सब बच जाएंगे। उसने ऐसा सोचा। वो रात बीत गई। श्रुति मछली पकड़ने के लिए ऑटो में चली गई। उस ऑटो को जहाज की तरह तैरते हुए वहां के मछुआरों ने देख लिया। वे सब इसे देखकर चौंक गए। श्रुति मछली पकड़कर किनारे पहुंची।
उसे देख,
अरे वाह बेटा, ये तो गजब ऑटो है। पानी में तैरता है, हवा में उड़ता है। किसने बनाया इसे?
उस पर श्रुति ने कहा, मैंने ही इसे तैयार किया है, इसके बहुत फायदे हैं। ये नदी में तैर सकती है और साथ ही साथ इस पे बारिश हुई तो ये हवा में उड़ जाती है। इसलिए आप नदी में अचानक आने वाले चक्रवात या बहुत तेज बारिश से बचकर हवा में उड़ सकते हो और अपनी जान बचा सकते हो। इस तरह उसने ऑटो के बारे में सारी जानकारी दी। ये सुन मछुआरा बहुत खुश हुआ। इतने में अचानक बारिश शुरू हुई। बारिश की बूंद गिरते ही ऑटो उड़ने लगा। ये सब वहाँ खड़े लोगों को बड़ा अजीब लगा। उन्होंने कहा कि उन्हें भी ऐसी एक ऑटो चाहिए। श्रुति ने कहा कि वो ऐसे और ऑटो बनाएगी और इस तरह उसने कई ऑटो बनाए और उसे बेचने लगी। उसे खरीदने कई लोग आने लगे। इस तरह उस लड़की ने बहुत सारे पैसे कमाए। अपनी पापा की तरह कोई और जान न गवाए, इसी उद्देश्य से उसने ये ऑटो बनाए थे और वो इस मंशा में सफल हुई थी।
गीता हड़बड़ी में घर आती है। वो अपनी सौतेली माँ से, माँ मुझे भी गहने चाहिए। छोटी बहन के पास कितने अच्छे अच्छे गहने हैं, मेरे पास कम से कम कान की बालियां भी नहीं है। माँ मुझे बालियां दिला दो ना माँ, सारे मुझे यूं देख हंसते हैं। तब उसकी सौतेली माँ, बाबा आने पर उनसे पूछकर पैसे ले लो, मैं तुम्हें सोने की बालियां दिलाऊंगी। गीता ठीक है कहती है। उतने में उसकी बहन रम्या वहां आती है। माँ, दीदी को बालियां दिलाओगी तो मुझे भी चाहिए। यूं जिद करने लगती है। ठीक है, तुम्हें भी दिलाऊंगी, माँ कहती है। वो दिन बीत जाता है। अगले दिन सुबह गीता अपने पिता से, बाबा मुझे सोने की बालियां चाहिए, सारे मुझे चिढ़ाते हैं, हंसते हैं मुझ पर, रम्या भी उनके साथ मेरा मजाक उड़ाती है, यूं कहती है। पिता उससे, यूं दिल छोटा मत करो बेटा, मैं तुम्हें सोने की बालियां दिलाऊंगा, चलो खरीदते हैं। यूं कहकर उसे साथ लेकर ज्वेलरी शॉप चले जाते हैं। उसे जो पसंद आता है वो दिलाते हैं। गीता खुश होकर वो बालियां पहन लेती है। बाबा देखो अच्छी है ना, मुझे बहुत पसंद आई, मैं बहुत खुश हूँ, यूं कहती है। पिता भी ठीक है कहकर दुकानदार को पैसे देते हैं। फिर वो घर चले जाते हैं। घर पर रम्या गीता की बालियां देख रोने लगती है। तब सौतेली माँ गीता से, गीता वो छोटी है ना तुमसे, रो रही है, तुम अपनी बालियां उसे दे दो, बाबा तुम्हारे लिए दूसरी ले आएंगे, यूं कहती है।
गीता व्यथित होकर, हम्म ये लो, यूं कहकर वो बालियां निकालकर रम्या को देती है। फिर अपने बाबा से, बाबा अभी आपने दिलाई हुई बालियां रम्या ने ले ली, मेरे लिए दूसरी बालियां कब बनवाओगे? तब पिता, बेटा अभी तो मेरे पास पैसे नहीं है, फिर कभी दिलाऊंगा जरूर, हाँ, यूं कहता है। गीता इस पर मायूस होकर कुछ नहीं कहती। वो दिन बीत जाता है। अगले दिन वो अकेली बैठ रो रही थी। मुझ पर सारे हंसते हैं, मेरे कानों में बालियां नहीं है। बाबा ने दिलाई थी लेकिन रम्या ने ले ली। मुझे दूसरी दिला दो बाबा, यूं पूछा तो अभी पैसे नहीं है कह रहे हैं, बाद में दिलाएंगे। <laughs> मेरी बालियां भी नहीं है। यूं कहकर वो रो रही थी। उतने में बिजली कड़कड़ाने लगती है। उस आवाज से गीता डर जाती है। लगता है बारिश होगी, जल्दी घर जाना होगा, लेकिन मुझे घर जाने का मन ही नहीं है। मेरे माँ बाबा मुझे पसंद ही नहीं करते, रम्या की हर जिद पूरी करते हैं, पता नहीं वो मुझे क्यों पसंद नहीं करते। मेरी माँ होती तो ऐसा नहीं होता। सौतेली माँ आखिर सौतेली माँ ही होती है। यू बेचारी काफी दुखी थी। इतने में तेज बारिश होने लगती है, पर आसमान से पानी नहीं बल्कि सोने की बारिश हो रही थी। तरह तरह के सोने की बालियां, झुमके, कान के टॉप्स गिर रहे थे। वो देख गीता अचरज से, ये क्या, ये कैसा अजूबा है, इतने सारे कान के झुमके, बालियां कहाँ से आए? वो कहती है। उतने में उसके सामने एक औरत प्रकट होती है। कौन है आप? ये सोने की बारिश कहाँ से हो रही है? गीता अचरज से उसे पूछती है। तब वो औरत, मुझे पता है बेटा, तुम्हारी माँ भगवान के घर में है। उन्होंने ही ईश्वर से प्रार्थना की तुम्हारे लिए सोने की बारिश करने के लिए। ये सुनकर गीता दुखी होकर रोने लगती है। माँ, माँ, मेरे लिए भगवान से प्रार्थना की तुमने, ये बारिश तुमने करवाई है। कितना प्यार करती हो ना मुझसे। माँ, मैंने तुम्हें देखा ही नहीं है कभी। मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ माँ। तुम कैसे दिखती हो माँ? एक बार मुझे तुम्हें देखना है माँ। गीता यूं कहती है। तब सामने खड़ी औरत, गीता मैं ही तुम्हारी माँ हूँ बेटा, यूं कहती है। गीता दंग रह जाती है।
तुम ही मेरी माँ हो। माँ माँ तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई भगवान के पास? सौतेली माँ मुझे प्यार नहीं करती। तुम मेरे लिए वापस आ जाओ ना माँ, आ जाओ ना माँ। गीता यूं रोती है। तब उसकी माँ, लाडो दुखी मत हो, अब से तुम्हें जो चाहिए मैं दिलाऊंगी। तुम मुझसे मदद मांग सकती हो, जब भी तुम्हें कोई जरूरत हो मुझे याद कर लेना, मैं आ जाऊंगी। यूं कहती है। माँ आज मैं बहुत खुश हूँ माँ, बहुत खुश हूँ। यूं उछलते हुए उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ जाते हैं। लाडो मेरी प्यारी बेटी, ये लो सोने की बालियां, रिंग्स, टॉप्स, झुमके, जो पसंद आए पहन लो, माँ कहती है। ठीक है कहकर गीता उसमें से अपने पसंद की बालियां चुन लेती है। काफी देर अपनी माँ से बातें करती है। शाम हो जाती है। माँ कहती है, गीता बहुत देर हो गई है, अब तुम घर जाओ, कल फिर मिलेंगे हम यहीं पर, ठीक है? ठीक है कहकर गीता घर चली जाती है। उसकी माँ भी वहां से गायब हो जाती है। दरअसल वहां आई हुई औरत गीता की माँ नहीं बल्कि एक स्वामी जी थे। वो फिर अपने असली रूप में आकर, हे प्रभु, छोटे बच्चों को माँ के प्यार से क्यों दूर करती हो आप? बेचारे मुरझा जाते हैं। उस बच्ची का दुख मुझसे देखा नहीं गया, इसीलिए मैंने उसकी माँ का रूप लिया। मुझसे गलती हुई हो तो मुझे माफ करना भगवान। स्वामी जी कहते हैं। उतने में स्वामी जी यूं आवाज आती है। तब वो पूछते हैं, कौन? गीता के माँ की आत्मा प्रकट होती है। स्वामी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी बेटी का दुख देखकर मेरे रूप में आपने उसकी इच्छा पूरी की, शुक्रिया। मैं भगवान के घर से उनकी कृपा दृष्टि से अपनी बेटी से मिलने धरती पर आई हूँ। अब कल से मैं ही उससे मिलूंगी, उसकी इच्छाएं पूरी करूंगी। उसकी बातें सुनकर स्वामी जी कहते हैं, प्रभु की लीला अपार है, उन्हें शत शत नमन। जैसा तुम चाहती हो वैसे करो, उसे आशीष देते हैं। पर स्वामी जी, मेरे रहने की व्यवस्था क्या यहाँ हो सकती है? हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम यहाँ आश्रम में रह सकती हो, स्वामी जी कहते हैं। वो उन्हें धन्यवाद देती है। तो वहां गीता घर चली जाती है। उसके पास तरह तरह के कान की बालियां देख सौतेली माँ बहन दंग रह जाते हैं। सच बताओ गीता, ये सब कहाँ से चुरा के लाई हो, इतना सोना? इस पर गीता।
ये सब माँ ने दिया है, मेरे लिए वो आसमान से आई थी। उसकी बातें सुनकर, कितना झूठ बोल रही हो, सीधी तरह सच बताओ या फिर मरम्मत करूं तुम्हारी। सौतेली माँ उसे डांटती है, उसे मारती है। उतने में गीता के पिता आ जाते हैं। अरे क्या हुआ, उसे क्यों मार रही हो? आप ही देखिए, जान जाएंगे, ये सोने की बालियां ले आई है, पूछिए उसे कहाँ से ले आई। तब वो गीता से सवाल पूछते हैं। गीता बाबा को भी वही बात बताती है जो उसने सौतेली माँ को बताई थी। पिता भी उसे मारने लगते हैं, पर गीता अपनी बात पर अड़ी थी क्योंकि वही सच्चाई थी। सीधी तरह सच बताओ वरना आज भूखा ही रखूंगा तुम्हें, गीता के बाबा कहते हैं। माँ, बाबा, मैं सच कह रही हूँ, मेरा यकीन कीजिए। कल आप मेरे साथ खुद आकर देखिएगा, मैं माँ से मिलाऊंगी आपको, गीता कहती है। तुम ऐसे नहीं मानोगी, एक दिन भूखी रहोगी ना, फिर समझ आ जाएगी। वो दोनों कमरे में चले जाते हैं और दरवाजा बंद कर लेते हैं। गीता रोते हुए वहीं बैठी रहती है। अगले दिन सुबह गीता फिर से अपनी माँ से मिलने चली जाती है। वहां जाकर माँ को याद करती है। उतने में उसकी माँ प्रकट होकर, क्या हुआ बेटा, क्यों रो रही हो, यूं पूछती है। गीता उसे सारी बातें बताती है। उसकी माँ सब सुनकर व्यथित हो जाती है। गीता की बताई हुई जगह पर उसकी सौतेली माँ और बाबा भी आ जाते हैं। वो दूर से उसकी माँ को उसके साथ बात करते हुए देखकर अचरज करते हैं। तब गीता की माँ उसे समझा रही थी, चुप हो जाओ बेटा, रो मत, बाबा ने मारा, दर्द हो रहा है, मैं तुम्हारा दर्द कम कर दूंगी। गीता रोते हुए कहती है, माँ मैं वहां नहीं जाऊंगी, मैं भी तुम्हारे साथ आऊंगी माँ, मुझे अपने साथ ले चलो। माँ बाबा ने मुझे बहुत मारा, मैं सच बता रही थी, पर उन्होंने मेरा विश्वास ही नहीं किया माँ। वो दुखी होकर कहती है। उसकी बातें सुनकर दोनों पति पत्नी भी दुखी हो जाते हैं। गीता की असली माँ कहती है, देखो बेटा, मुझे तो वापस जाना ही पड़ेगा भगवान के पास, इसलिए तुम माँ बाबा के पास ही रहना, वो तुम्हें नहीं मारेंगे, नहीं डांटेंगे। नहीं नहीं माँ, मैं वहां नहीं जाऊंगी, मुझे तुम्हारे साथ रहना है, मुझे तुम्हारा प्यार चाहिए माँ। यूं रोती है गीता। उसकी जिद के आगे माँ, ठीक है चलो मेरे साथ, यूं कहकर अपने साथ उसे भी गायब कर देती है। फिर दोनों भी स्वामी जी के आश्रम में प्रकट हो जाती है। स्वामी जी को सारी बातें बताती है। उस पर स्वामी जी, ठीक है, वो जहां खुश रहेगी वहां रहने दो। वो दोनों ये सुनकर खुश हो जाती है।
तो वहां गीता की सौतेली माँ पति से, बेचारी गीता वो सच ही कह रही थी, हमने ही गलत समझा, उसके साथ बुरा बर्ताव किया, उसे डांटा मारा, जो हो गया सो हो गया, हमें उसे घर ले जाना चाहिए, चलिए ना। पर उसका पति, नहीं नहीं, उसे रहने दो अपनी माँ के पास, उसे माँ का प्यार मिल रहा है, यूं कहता है। उसकी बातें सुनकर सौतेली माँ, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने उसमें और अपनी बेटी में फर्क किया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, गीता दुखी हो गई, यूं कहती है। उसका पति ठीक है कहता है। फिर वो दोनों वहां से चले जाते हैं। उधर आश्रम में गीता अपनी माँ का प्यार पाकर बहुत खुश थी।